हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने चैनल English agenda में। पिछले वीडियो में हमने सीखे थे वो सेंटेंसेस जो हम ऑफिशियल कन्वर्सेशन में यूज़ करते हैं, और आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं वो सेंटेंसेस जो हम फ्रेंड्स या फैमिली के साथ बात करते समय यूज़ करते हैं। जी हाँ, आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं वन नहीं, टू नहीं, बल्कि थ्री टाइप ऑफ कन्वर्सेशन। साथ ही ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस जो हम यूज़ करते हैं फ़ोन पे बात करते समय। जैसे मेरे फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई थी, मैं अभी बिज़ी हूँ, थोड़ी देर में कॉल करता हूँ, मैं अभी मीटिंग में हूँ, या कई बार हम कहते हैं मेरा फ़ोन मत काटना। ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस। तो चलिए आज कुछ नया सीखते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट टाइप ऑफ कन्वर्सेशन।
इसमें हम देखेंगे जब हम अपने फ्रेंड से बात करते हैं तो हम कौन-कौन से सेंटेंसेस यूज़ करते हैं। फर्स्ट है hello Rahul, how are you. Rahul तुम कैसे हो? Hi Rohit, I am fine and how are you. हाँ रोहित, मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? I am also fine, मैं भी ठीक हूँ। व्हाट्स अप, और क्या चल रहा है? वेयर आर यू, तुम कहाँ हो? लॉन्ग टाइम नो सी, बहुत टाइम से दिखाई ही नहीं दिए। I am busy in office work, मैं ऑफिस के काम में व्यस्त था। I was out of station, मैं शहर से बाहर गया हुआ था। व्हाट्स अबाउट यू, और तुम बताओ। नथिंग स्पेशल एज यूजुअल, हमेशा की तरह कुछ खास नहीं। How is everyone at home, घर पर सब कैसे हैं? Everyone is fit and fine, सब अच्छे हैं। What are you doing on Sunday, तुम रविवार को क्या कर रहे हो? नथिंग स्पेशल, कुछ खास नहीं। Let's make a plan to go out with all friends, चलो दोस्तों के साथ बाहर चलने का प्लान बनाते हैं। श्योर, वाई नॉट, ज़रूर, क्यों नहीं। ओके, सी यू सून, ठीक है, जल्दी ही मिलते हैं। तो ये थी हमारी फर्स्ट टाइप ऑफ कन्वर्सेशन। चलिए देखते हैं सेकंड टाइप ऑफ कन्वर्सेशन। कई बार होता है कि जब हम जिसे फ़ोन करते हैं वो फ़ोन उठाने की बजाय उसकी जगह पे कोई और फ़ोन उठाता है, तो उससे हम कैसे बात करेंगे। Hello, hi Ritesh. Hello Ritesh. Hi, I am Jatin, Ritesh brother. Hi, मैं जतिन हूँ, रितेश का भाई। Hello brother, how are you. नमस्ते भैया, आप कैसे हो? I am fine, मैं ठीक हूँ। May I know who is speaking, क्या मैं जान सकता हूँ कौन बोल रहा है? I am Rohit, Ritesh friend. मैं रोहित हूँ, रितेश का दोस्त। Oh hi, how are you. Oh hi, तुम कैसे हो?
Brother where is Ritesh? भैया रितेश कहाँ है? Just wait, I am calling him. एक मिनट रुको, मैं उसे बुलाता हूँ। Please hold on, ज़रा होल्ड कीजिए। Just one minute, I give the phone to Ritesh. एक मिनट रुको, मैं रितेश को फ़ोन देता हूँ। Sorry to keep you waiting, इंतज़ार करवाने के लिए क्षमा चाहता हूँ। He is on another call, वो अभी दूसरे कॉल पर है।
और अगर जिससे बात करनी है और वो घर पे नहीं हो तो हम ये सेंटेंसेस यूज़ करेंगे।
He is not at home, वह भी घर पर नहीं है। He has gone to market for some work, वह बाजार कुछ काम से गया है। When will he come, वह कब आएगा? I have no idea, मुझे पता नहीं है। He forget his phone at home, वह अपना फ़ोन घर पर ही भूल गया। You can give your message to me, I will tell him. तुम अपना मैसेज मुझे दे सकते हो, मैं उसे बता दूंगा। Could you please speak him to call me as soon as he gets back? जैसे ही वह आए उसे कहना कि मुझसे बात कर ले। श्योर, पक्का। Okay bye, thank you. Bye, धन्यवाद। चलिए देखते हैं थर्ड टाइप ऑफ सेंटेंसेस। कई बार हमें ऐसे कॉल आते हैं जिसे हम जानते नहीं हैं और वो हमें कुछ काम से कॉल करते हैं, तो हम उनसे कैसे इंग्लिश में बात करेंगे। Hello, can I talk to Arjun please? या फिर हम बोल सकते हैं may I speak to Arjun please? क्या मैं अर्जुन से बात कर सकता हूँ? यस स्पीकिंग, हाँ बोल रहा हूँ। Can I know who is calling? क्या मैं जान सकता हूँ कौन बात कर रहा है? या हम बोल सकते हैं can I know who is speaking? I am Gaurav Sharma from, जहाँ से भी आप बात कर रहे हैं आप वहाँ का एड्रेस बता सकते हैं। मैं गौरव शर्मा बोल रहा हूँ। Who gave you my number to you? आपको मेरे नंबर किसने दिए? Okay, what can I do for you? ठीक है, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? I have some work so I want to meet you. मुझे आपसे कुछ काम था इसलिए आपसे मैं मिलना चाहता था। You can come tomorrow at three o'clock in my office. आप कल तीन बजे मेरे ऑफिस आ जाइए। Sure, I will be there on time.
मैं समय से पहुँच जाऊँगा।
Okay, see you then, bye. ठीक है, फिर मिलते हैं। तो ये तो थी हमारी थ्री टाइप ऑफ कन्वर्सेशन। अब देखते हैं कुछ ऐसे सेंटेंसेस जो हम नॉर्मली फ़ोन पे बात करते समय यूज़ करते हैं। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट सेंटेंस है I got a missed call from this number. मुझे इस नंबर से मिस कॉल आया था।
Tell him to call me back. उसे कहना मुझे कॉल करे। I am waiting for your call. मैं आपके कॉल का ही इंतज़ार कर रहा था। Whom would you like to talk to you? आप किससे बात करना चाहते हैं? It's wrong number. यह गलत नंबर है। फिर हम पूछते हैं, is this nine eight five six? क्या यह नाइन एट फाइव सिक्स है? No, I think you have dialled wrong number. मुझे लगता है आपने गलत नंबर डायल किए हैं। या कई बार हमसे गलत नंबर डायल हो जाते हैं, तब हम कैसे बोलेंगे? Sorry, I have dialled wrong number. क्षमा कीजिए, लगता है मैंने गलत नंबर डायल किए हैं। Check your number again. अपने नंबर दोबारा चेक कीजिए। Your voice is breaking up. आपकी आवाज़ कट कट कर आ रही है। Now are you getting me? क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? You can hear me now. मुझे सुन पा रहे हैं? इन दोनों ही तरीकों से हम पूछ सकते हैं कि क्या आप हमें सुन पा रहे हैं, आपको हमारी आवाज़ आ रही है। Where are you busy? तुम कहाँ बिजी हो? Can I call you later? I am busy right now. क्या मैं तुम्हें थोड़ी देर में कॉल करूँ? अभी मैं बिजी हूँ। My phone battery is about to die. मेरे फ़ोन की बैटरी ख़त्म होने वाली है। I am driving right now. I call you later. मैं भी ड्राइविंग कर रहा हूँ, थोड़ी देर में कॉल करता हूँ। I am in meeting room. मैं भी मीटिंग रूम में हूँ। Why are you not answering my phone? तुम मेरे फ़ोन का जवाब क्यों नहीं दे रहे हो? I didn't hear the mobile ring. मुझे मोबाइल की घंटी सुनाई नहीं दी। My phone was on silent mode. कई बार हम साइलेंट मोड पे रख देते हैं या फिर वाइब्रेट करके छोड़ देते हैं तो हमें आवाज़ सुनाई नहीं देती है फ़ोन की, तब हम ये सेंटेंसेस यूज़ कर सकते हैं। जैसे my phone was on silent mode. मेरा फ़ोन साइलेंट मोड पे था। My phone was on vibrate mode. मेरा फ़ोन वाइब्रेट मोड पे था। My phone is not working properly. मेरा फ़ोन ठीक से काम नहीं कर रहा है। Are you listening me? क्या आप मुझे सुन रहे हैं? I called you many times but you are not picking the phone. मैंने तुम्हें कितनी बार कॉल किया पर तुम कॉल ही नहीं उठा रहे हो। Why were you not picking my phone? तुम मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे थे? I can't hear you properly, your voice is coming very low. मैं आपको ठीक से नहीं सुन पा रही हूँ, आपकी आवाज़ बहुत धीरे आ रही है। Could you speak up please? क्या आप थोड़ा ज़ोर से बोलेंगे?
I called you yesterday. मैंने तुम्हें कल कॉल किया था। I saw your missed call. मैंने तुम्हारा मिस कॉल देखा। But that time I was busy and after that I forget to call you. उस समय मैं व्यस्त था और उसके बाद मैं कॉल करना भूल गया। My phone went dead. मेरा फ़ोन बंद हो गया था। Sorry I couldn't make call that time. Sorry मैं उस टाइम कॉल नहीं कर सका। His phone is out of network. उसका फ़ोन आउट ऑफ नेटवर्क है। I am calling him since morning. मैं उसे सुबह से कॉल कर रही हूँ। Right now she is busy in some work, she will call you later. वह अभी किसी काम में व्यस्त है, वह आपको बाद में कॉल कर लेगी। I will call you later. मैं आपको थोड़ी देर में कॉल करता हूँ। Thanks for calling. Call करने के लिए धन्यवाद। ऑफिशियल कॉल होता है तब हम ये सेंटेंसेस यूज़ करते हैं। I hang up the phone now. मैं फ़ोन काट रहा हूँ। Don't hang up the phone. Phone मत काटना। कई बार ऐसा होता है कि गलती से फ़ोन कट जाता है, तब हम ये सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं। Sorry I cut off the phone by mistake. Sorry गलती से फ़ोन कट गया था। My phone is ringing. मेरा फ़ोन बज रहा है। अगर किसी दूसरे को बताना है कि आपका फ़ोन बज रहा है तो हम ये सेंटेंस बोलेंगे, your phone is ringing. आपका फ़ोन बज रहा है। Don't call me again. कई बार ऐसा होता है कि हम किसी दूसरे को कहते हैं कि मुझे दोबारा कॉल मत करना, तो हम ये सेंटेंस यूज़ करेंगे, डोंट कॉल मी अगेन, यानी दोबारा मुझे कॉल मत करना। तो ये थे कुछ सेंटेंसेस और कन्वर्सेशन। आई होप आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस आते रहे और आप देखते रहें। Thank you. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।